हेलो दोस्तों नमस्ति मैं अपनी चानल पे आप सब का स्वागत करती हूँ, दोस्तों हसते रहें, मुस्कूर रहें, पॉजिटिव रहें पॉजिटिव सोचिये पॉजिटिव रहेंगे सफलता अशड्ऽ मिलेगी सवस्त रहें मस रहें और लाइट में आगे बढ़ती जै शी क्रिष्ण रादी रादी माई सुल फैमिली माई वीवर्स माई सब्सक्राइब श्कॉड ब्लेस यू अभी कर जो मैं वीडियो लेकर आई हूं यह वीडियो मैं हर 6 मंत पे 5 मंत पे डालती हूं वह इसलिए डालती हूं कि यहां पर आपके पार्टमर की एनर्जी भी हो नहीं दे पाती हूं ठीक है तो यह वीडियो जो बनारी हूं आप लोग को लाइफ में चेंजिस लाने के लिए खुद को प्रडक्शन देने के लिए और क्या-क्या कुछ करना पड़ता है अपने लाइफ में खुद को बदलने के लिए अगर आप इंसाइटी में हो दोखे आपको मिले हैं, दर्द में हो, पेन में हो, पार्टनर आपको छोड़ कर चले गए, तो उनके जाने से आप पर बुरा प्रभाव पड़ता है, लेकिन ये बुरा प्रभाव अब आप पर ना पड़े, उसके लिए मैं गाइडिंस देती हूं, ताकि आप और स्ट्रॉंग बनो होれない है, खुद के लिए जीना सिखो, किसी से बदला की भावना ना रखो, क्योंकि समय जैसे आपको बदलता है, जैसे आप खुद को बदलते हो, समय उनके अनुसार उस इंसान को भी बदल देती है, तैक है, इसलिए मैं बहुता हूँ कभी भी किसी से जलना नहीं है, को एसा ख rehabil आता है कि आप से बिश्यर कर आप से दूर जाकर कि यह क्या फिल्क करते हैं क्या उनके thoughts हैं ठीक है क्या के feeling और क्या इनकी true intention है तो क्या आप से कभी भी उन्हें ऐसा मिलकर महसूस हुआ था कि आप सो तो बहुत प्यार करते हैं तो दरसल मैं यह जाने की कोशिज करूँगी कभी भी आपके लिए इनके अंदर प्रू फिलिंग्स थी कभी प्यार था तो उनका मैसेज है दिये ठीक है और उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी यहां पे मैं आपको बोलूँगी अच्छे रिलेशन्शेप के लिए आपको काम करना है पहले तो आपको इंजस से बाते करनी है ठीक है जो बहुत दर्द में है बहुत पेन में खुद को हील कीजिए और हमेशा बीजी रखिए इंजस आपको सपोर्ट कर रहे हैं मैं रेत की प्रती डिवाइन बहुत मतलब आपके तरफ अट्राक्ट जिससे बोलते हैं बहुत आपके तरफ ब्लेसिंग देने लेकिन उसको फॉलो करने के लिए मैं ये वीडियो लेकर आई हूँ कि आप लोग फॉलो करें ठीक है आप आगे बर सकते हो अगर रिलेशन्शिप के एक लेकर तो प्लीज मैं यहां बोलूँगी कि आप अंजल से मदद लीजए ठीक है एकर आप आपको मदद कर निकली होते हैं जैसे कि आर्चेंजल ऑल आर्केंगर्चेंट हुए ठीक है उनको भी ग्रैटिटू बीदिए आर्केंजल्स ऑल ऑफ लिए ठीक है या फिर आर् रिलेशनस्फिप में कोई भी प्रॉबलम है आर्केंजल गैब्रियल मेरी मदद करें उनको बुलाएं उनसे हेल्प लें और और प्रोडक्शन ले अपने पार्टनर के लिए खुद के लिए अपने रिश्ते के लिए ठीक है वह रिलेशनस्फिप में आपको बहतर से बहतर कर और इस रिस्टे के जो भी प्रॉबलमस आ हैं उनको फ्रॉबलमस को दूर करने में आपकी खेल्प खहें तो आर्केंज माइकल से आर्केंज गेवरियल जे और नियुपर हाथ करकर आप बाते केजिए ठीक है और देखिए इस मन्त में आप में कितने सारे changes आते हैं ये divine चाहते हैं कि आप उस उर्जा में आओ ठीक है ना और divine से connect हो फिर आप देखो इस मन्त में ये काम करकर देखो आपके अंदर कितनी positive उर्जा आती है है फिर आप बोला कि हाँ मैं हाँ दीदी ऐसी ऐसी बाते हो रही है help आपको इंजल्स कहना चाहते हैं मेरी थू ही देखिए मैं आपको गाइड कर रही हूं मैं six month five month पे ऐसे वीडियो बनाती हूं ठीक है अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप ज़रू कमेंट में लिखना बीच-बीच में आपको गाइड किया कर दूंगी partner का एनर्जी भी होगा आपका भी होगा और guidance भी होगी तो ऐसा आपको वीडियो बनाना है तो मेरे कमेंट में जरूर लिखिएगा ठीक है ना love relationship के लिए archangel raphial से मदद लिजिए archangel raphial जो होते हैं वो healing के होते हैं heart chakra के होते हैं और यहाँ पे मैं बोलना चाहूंगी कि अपने partner के healing send कर सकते हो आपका health अच्छा हो सकता है heart chakra open हो सकता है heart chakra heal हो सकता है ठीक है तो archangel raphial से भी आप मदद लिजिए क्योंकि यह आपके रिष्टे को वेटर करेंग बहुत खुबसरत बना देंगे आपका health improve होगा आपके partner का health improve होगा तो यह काम आपको करना है आप divine से connect दिजिए और all archangel's को आप gratitude दिजिए हर बग सबसे पहले सूबह उठो बाबू तो सबसे पहले आपको क् gratitude सो करो सूबह उठते ही आँख खुलते ही कि आपको एक नया जीवन मिला है एक नई उमीद एक नई आसा जैसा आप thoughts बनाओगे वैसा पूरे दिन आप पाओगे ठीक है अगर positive रहोगे तो पूरे दिन positive रहोगे जो आप manifest करोगे वही चीज आपको मिलेगा तो ब्रह्मा उठे डियत ठीक रहेगा meditation करें और gratitude सो करें कि एक नई सुवए एक नई उर्जा के साथ आप positivity के साथ आपकी आँखे खुली आपको एक नया जीवन मिला है ये दरसल होता है कि जैसे आप दर्ट पेंसे गुजर रहे हो एक एक आसा एक उर्जा आपको universe भेज रहे हैं चाहे है वो मेरे थूँ हो आपको मैं guide कर रहे हूं ठीक है तो इसको आप follow करें अब देखिए इस मन्त की जो energy निकली थी रेज की भविश्वानी में कल रात की उसको मैंने देखा और मेरा intuition बोला कि मुझे guide करने की बहुत जरूरत है कि कुछ लोग के life पे अच्छा होरा फिर भी उतार चड़ाओ की energy है तो मैं इसलिए आपको बोर्ण की इंजल से connect हो जाए ठीक है इंजल से connect हो और इस मन्त में देखिए कि आपकी क्या उर्जा होती है कितनी positivity आती है खुद को कैसे हिल कर पाऊगे ठीक है तो चलिए अब मैं देखना चाहती हूं आपके partner की true feelings उनकी current energy रिस्ते को अच्छे बनाए ये खुद को हिल किजिए लेकिन उससे पहले रिस्ते तो बनाओ गई है उससे पहले आप खुद को हिल किजिए ठीक है और gratitude सो किजिए देखिए आपके life कितने सारे changes आते हैं और आपको हमेशा positive रहना है चलिए अब देखती हूं आपके partner की energy ठ distance maintain करकर मतलब जो इसमें ज्यादा है देखिए अभी भी शापरेशन no contact situation है उनके लिए भी है और जो contact में होती है तो बहुत अच्छी बात है सबसे पहली बात आपके person यही सोचते है आप से जुदा होकर distance maintain करकर तो इनके life में बहुत सारी परशानिया बढ़ी है ना बहुत सारी परशानिया बढ़ी लेकिन कहीं न कहीं इस person को अंदर से पेन भी होता है डियर रिष्टे के बारे में लगातार सोचते हैं कि यह रिष्टा कितना खुबसूरत था ठीक है और कहीं न कहीं कुछ लोग सोलमेर जर्णी में कुछ जर्णी में भी हो लेकिन यहां पे यह बहुत खुबसरत एहसास आपके person को दे रहा था ट्रस्ट की energy इस नहीं पे आ रहे हैं क्योंकि आप दोनों को अगर विष्वास करना इस रिष्टे पे थोड़ा सा और विष्वास करना होगा क्योंकि कहीं न कहीं बीच में doubt भी आया है जिससे आपके रिष्टे खराब हु इस वक्त फिल कर रहे हो ठीक है और एक दूसरे के प्रती attraction भी है attachment भी है लेकिन उपर से सिर्फ रूट होना गुस्ता होना यह सभाव दिखाते हो दोनों एक दूसरे बट ऐसा यहां मुझे नहीं दिख रहा है प्रेशर है उनके उपर प्रेशर है ठीक है ना और कुछ आप आप भी सोच कर बहुत टेंसन ले लेते हो ओवर तिंकिंग करते हो क्या हो गया कैसे हो गया तो इस रिष्टे को सुधारने के लिए मैंने जो आपको बोला इंजल से बात किजिए और धीरे धीरे आपका intuition पावरा आप स्ट्रॉंग होगे और अच्छा फिल करोगे फिर ना तो इस रिष्टे को सुधारे खुद को सुधारे है ना देखिए आप लोग में बीना बजह एक तो डाउट एक तो थर्ट पार्टी और एक दूसरे के फाइटिंग के बजह से ब्रेक अप हुआ और दूरिया बढ़ी है चिक है थर्ट पार्टी भी बीच में आई है ऐ आप बहुत ही कोमल हो जितना आप रूड दिखाते हो गुसा दिखाते हो मतलब उनसे फाइट करते हो ना यह परसन सिर्फ सामने आप आपसे भागते हैं लेकिन पीछे में आपके बारे में बहुत खुबसरत एहसास फिल करते हैं लेकिन यह कहना चाहते कि आप उन पर परसन आगे जहां इनको जीद और गुसा करना जरूरी था क्योंकि उस वक्त इनको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था देखा जाए तो यह परसन इस वक्त बहुत ही मतलब आपके लिए पैस्टनर तो हैं दुखी भी हैं आपके पार्टनर आपसे दूर होकर बिलकुल खु पुछे हैं कि जहां अभी जिसके साथ है चाहां यह साथ है लेकिन पर्षो नहीं आप узнаете कि उनक है ह कहना चाहते हैं कि हो अंदर से परशानिया बहुत है तो रहे हैं देखे बहुत सोच घंट कर दो होता है परशानियां बढ़ती जा रही है जैसे लगा कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है आप अपने लाइफ में आगे बढ़ना सोच लिए हो कोशिस करते हो हार नहीं मानते हो और सब लोग जानते हो सब लोग आपके पार्टनर के तरफ जिसे उतार उनको उल्जने बढ़ी है जैस इस इस फाइट हो जाना मतब चिर चिरापन इन में बहुत ज्यादा आ गया है लेकिन बस अब यह पार्टनर आपके बारे में सोच रहे कि इस रिस्ते में कैसे काम करना है क्योंकि बर्दास इस परसन को बिल्कुल बर्दास नहीं हो रहा है कभी-कभी अपने आपको कमडे म है फीमेल भी हो सकते हैं और रोता भी अपनी फिलिंग्स को एकस्प्रेस किसी से नहीं करता है या नहीं करती है उनका दिल बिलकुल नहीं लग रहा है इस वक्त इनको ऐसा फील और आडियर कि कैसे आप से करनेट करें हो सकता काफी लंबे समय से आप उनसे डिस्टेंस वें और तो और काम भी ठीक से इस बंदा के मेलो फीमेलो डियर जो भी हो काम भी ठीक से इनसे नहीं हो पा रहा ठीक है और उनके दिमाग से आप निकल नहीं पा रहे हो तो ये करें तो क्या करें उल्जने बढ़ती जारी गुसा चिरचिरापन रोना अकेले रहना काम करने जाना व पार्टनर अकेले में रहते हैं सो नहीं पाते हैं और चाहिए वो कोई भी हो दिया ठीक है मेल हो फीमेल हो शायद आपसे भी कुछ यह नहीं बोल रहे हैं इस वक्ति परसंड बिलकुल खामोस है लेकिन काफी मिस कर रहे हैं वो चाहरे हैं कि आप मतलब वो एक हो जाएं देख ठीक है या फिर सिटी अलग है लॉंग डिस्नेंस मुझे दिख रहा है या फिर एक छट के नीचे भी रह करके दोनों अपने आपको कंट्रोल कर रहे हो ऐसी भी एनरजी है काफी सपने ये परसंड आपको देख पास्ट में इनों ने देखा था बीस में प्रॉब्लम्स लेकिंडियर अभी ये काफी सपने देख रहे हैं लेकिन निगेटिविटी बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं इनके दिमाग में इनके अंदर पार्टनर के लाइप में आपके बिना एक पल भी कुछ भी अच्छा फिल नहीं हो रहा आपका साथ उनके लिए बहुत ही जरू यह घेर चुकी है सबसे जाए इनको फाइनांस लॉस हुआ है मनी या प्रापटी से रिलेटेड या फिर इन्होंने लौन लिया है या किसी से इन्होंने पैसा लिया है जहां इनके उपर प्रेशर बन रहा है जहां लिगल इशू से भी गुजर रहे है ठीक है इन पर केस भ लेकिन आप की कमी उन्हें अब बहुत जादा महसूस हो रहा है बहुत ही जादा बहुत कुछ दिखरा इस परसन को यह मैंने क्या कर दिया लेकिन क्या करी यह तूट चुके हैं लेकिन अभी वह जो सोच रहा है रहा है देखिए अभी जो परसन सोच रहे है पहले जब भी आप मिले ठीक है ट्रैवल किया हर पल आप दोनों साथ रहे और उस पल को ये परसन बहुत याद करें मतलब कभी ऐसा होता था पूरे समय आप दोनों एक साथ होते थे हसी मजाग थोड़ा सा प्यार करना बाल खिशना इवन कि मेरे कुछ विवर्स के पार्टनर आप या एक दूसरे में से कोई किसी ने किसी को ना खिचा हो जूते या चपल पिनाए हो गाल पर किस किया हो वो याद कर रहे है ठीक है उस पल को एहसास करकर ये बंदा बहुत परशान हो रहे है और पलकों से आसू बह रहे है इस परसन को कह रहे हैं जुदा हो के भी तू मुझ में कहीं बाकी है तू बने के आसू तू चली आती है क्यों होता है ये प्यार में इतना दर्द क्यों होता है क्यों ऐसा हुआ ये परसन आपसे कहना चाहते हैं अब बैलेंस चाहते हैं ये बहुत कोशिस करें आपसे करने की देखेए यहां पे कुछ ऐसी भी एनरजी है कुछ के परसन के लाइप में उनके बच्चे हैं एज गैप मुझे दिख रहा है जहां बच्चे बड़े भी हो सकते हैं और चोटे भी हो सकते हैं तरशल हो मुझे दिख रहा है कुछ के लिए कुछ के लिए नहीं भी है तो यहां पर कुछ के पार्टनर काफी समय से आप से कनेक्ट किया है बाद किया है लेकिन आपके क्लोज आते आते खुद को उनों ने रोका है ठीक है हो सकता है मेरे कुछ वियर अभी तक आप उनसे फिजिकली नहीं हुए हो तो ये बंदा की एक चाहत है कि आपसे उमीद है इस बंदा को कुछ ऐसे हिंट आपको देते हैं कि वो आपसे प्यार करें और आप दोनों एक दूसरे के क्लोजा हो सकता है यह साल भी हो सकते है जहां यह परसन आपसे बाते तो करते हैं मतलब एक गले लगाना हाथ पकरना किस करना तक मुए देख पारे हैं बट यह परसन उससे भी जादा चाहते हैं बट यह नहीं कर पारे और उमीद आपसे करते हैं लेकिन कहीं न कहीं इस परसन के अंदर एक डर भी है क्योंकि पहल लेकिन कहीं न कहीं यह परसंट जो भी है यह आपको हिंट दे रहे हैं ठीक है किसी तरह से ऐसे बाते भी करते हैं तुमसे साधी कर लेता तुमसे बच्चे होते मुझे तुमसे एक बच्चा चाहिए इस तरह की एनरजी वह कहीं न कहीं आपको हिंट दे रहा होगा या हिंट यह रही होगी कुछ इस तरह की भी इनर्जी आहीं है यह काफी समय से खुद को रोक करहे हैं मतलब कोशिस हर बार यह कर रहे हैं आपके तरह बढ़े के लिए मतलब जरूरत से क्या आपके लाइफ में उनके लिए कोई जगा है क्या आपके अंदर कोई रिस्पेक्ट है इस तरह की एनरजी है नहीं तो ये ये भी सोचरी एक प्यों कि आप अगे बर कमेंट में मैंने देखा कि बहुत लोग अभी भी पार्टनर आप से बात नहीं कर रहे हैं और धर्द में भी है क्या प्रॉब्लम है प्रॉब्लम तो ही प्रॉब्लम है ठीक है ना बहुत डर मतलब उनको कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है अभी इनको चाहिए दर सेAR को बढ़ रही है लेकिन यह एनजी जो मिल रही है बहुत इस वeszुन पटेंगे बाता दने सकती है वह हूं सब्सक्राइब सब्सक्राइब अब स्कंग मुझे दिख & सब्सक्राइब 10 haters वर्गो यानि कर्ण्या पाइसेस यानि मीन जेमनाई यानि मिथुन लिब्रा यानि तुला लियो यानि सिंगर ब्रिशब यानि टॉरेस यह साइन मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं वैसे सारे साइन के लोग हैं लेकिन यहाँ सबसे बड़ी बात आपको एनर्जी देखनी है ठीके ना यह एनर्जी आपसे मैज कर रही है तो यह परसन बहुत कोसिस कर रहे हैं आपसे कनेक्ट करने की बहुत दिली इक्षा हो रही आपसे मिलने की यहाँ बहुत जल्द यहाँ टाइम डेट नहीं है यहाँ बहुत जल्द यहाँ आपसे कनेक्ट करने वाले हैं यह बहुत जल्द आपसे कनेक्ट करने वाले हैं और सबसे बड़ी बात जो मैंने बोला आपको कि अभी भी शापरेशा ने no contact situation है रिस्ते खराब हो रहे हैं तो आप Archangel Michael से, Archangel Raphael से All Archangel से आप प्लीज हेल्प ले Universe से आप उपर हाथ करकर बात करें ठीक है ना ये सब आप करें सुबह उठते ही आपका thoughts होना चाहिए था और हमेशा यही होना चाहिए ता हमेशा होना चाहिए gratitude, thank you thank you Universe in just all Archangel आपको जो भी इस्ट है उनका भी नाम ले कि आपने मुझे एक नया जीवन दिया अपने आखों से देख रहा हो या देख रही हो thank you so much मैं खुबसुरत हूँ मैं भाग साली हूँ जो मैंने guidance दिया है आप उनको follow करें अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आप जरूर बोलेंगे अगर ये ऐसा वीडियो आप लोग को comment में देख लूँ कितना लोग को पसंद आ रहा है guidance को follow करेंगे अक्टूबर का महिना जितने problem है आप लोग बहुत change आएंगे उसके बद आप बोलोगे तो मैं meditation पर चक्रास balance पर आपको guide कर दूँगी इसी तरह वीडियो बना कर तो energy की साथ आपको guidance भी दे दूँगी जिनको जिनको जरूरी है तो आप बोल देना मैं ऐसा वीडियो बना दूँगी कम से कम होगा दियर तो कोसिस करूँगी अगर आप लोग ज्यादा बोलोगे तो मैं ये वीडियो बीच बीच में लाती रहोगी ठीक है तो बस आप guidance को follow करें देखिए आपके person रो रहे हैं अकेले में हैं तरप रहे हैं मिलना चाह रहे हैं कोसिस कर रहे हैं अकेला पन है सोनी पा रहे हैं चाहते बहुत है लेकिन negativity भी बहुत है ठीक है तूट चुके हैं हाट चुके हैं लेकिन कहीं न कहीं आपके साथ travel करना चाह रहे हैं मिलना चाह रहे हैं यह travel भी कर सकते हैं मुझे देखी दिए जहां तक मुझे energy one week की लग रही है मुझे ठीक है one week में बहुत के person आपके तरफ बर रहे हैं आप 21 या 11 21 किसी 21 बार भी आप कर सकते हो 11 बार भी कर सकते हो चैंड किजिए, किसी आप अपने पार्टनर का ही नाम लीजिए, लेकिन इंटेंशन आपका सही होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए तभी वो मैनिफेस्ट होगा, आप मैनिफेस्ट किजिए 11 बार या 21 ठीक है, कोई चीज आप मैनिफेस्ट कर रहें, तो ये करकर काम भी प्रेशर भी है, आप समझ रहे होगे, आप लोगा सपोट आपका प्यार मिला, तो मैं लगतार बनाऊंगी, अभी मुझे भी काम है, प्रेशर है, बहुत हाड़ वर्क कर रही हूँ, इसलिए तो मेरा आज भी आप देख रहे हो, भाड़ी बाड़ी हो गया है, तो थोड़ा खुद का भी हिल्थ का धियान दूँगी, मेरी सोल फैमिली, मेरे भीवर्स, मेरे सस्क्राइबर्स, गॉड ब्लेस यू, तो आप वीडियो को जरूर लाइक से कमेंट करें, और दूसरों को भी हिल्प करें हैंना, वीडियो अच्छी लगे, तो एक लाइक अब वीडियो ये पसंद आ रही है, तो गाइडियन्स के लिए बीच-बीच में लाती रहोंगी, आप जरूर लिखना, कमेंट में, गॉड ब्लेस यू, थैंक यू,